आने वाला समय जब केंद्र में गैर भाजपा सरकार होगी तो उसका इस्तेमाल दूसरे तरीके से किया जाएगा और दूसरे तौर पे किया जाएगा।
तो नकारात्मक मानसिकता से सपना संजोते हैं, वह साकार नहीं होता है। ये इतिहास को मिटाने वाले लोग हैं, हम लोग इतिहास बनाने वाले लोग हैं।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि सुशील मोदी जी ने जो बयान दिया है कि सेंट्रल विस्टा और नए संसद भवन में विपक्षी दल के लोग नहीं जाए, ये आपत्तिजनक बात है। और इस तरह की भाषा सुशील मोदी के द्वारा इस्तेमाल किया जाना कहीं ना कहीं लोकतंत्र और लोकतांत्रिक अधिकारों को कुचलने का जो भारतीय जनता पार्टी का पहले से प्रयास चल रहा है, उसको आगे बढ़ाने का काम किया। ललन जी ने उसी संदर्भ को आगे बढ़ाते हुए कहा कि जब सुशील मोदी जी को इस बात का ऐतराज़ है तो उनको स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि आने वाला समय जब केंद्र में गैर भाजपा सरकार होगी तो उसका इस्तेमाल दूसरे तरीके से किया जाएगा और दूसरे तौर पे किया जाएगा। क्योंकि जब आप स्वयं विपक्षी दलों को उस संसद भवन में नहीं जाने देने के लिए जिस तरह की भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी का जो लोकतंत्र और लोकतांत्रिक अधिकार है उसको कुचलने का जो षड्यंत्र चल रहा है, उसी षड्यंत्र का हिस्सा है सुशील मोदी का बयान।
ये सपना कभी साकार नहीं होगा। जो नकारात्मक मानसिकता से सपना संजोते हैं, वह साकार नहीं होता है। आज पूरा देश का लोग गौरवान्वित है जिस प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में। क्या वो श्रीमान लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, केजरीवाल जी के नेतृत्व में भारत गौरवान्वित होगा? ये इतिहास को मिटाने वाले लोग हैं, हम लोग इतिहास बनाने वाले लोग हैं।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि सुशील मोदी जी ने जो बयान दिया है कि सेंट्रल विस्टा और नए संसद भवन में विपक्षी दल के लोग नहीं जाए, ये आपत्तिजनक बात है। और इस तरह की भाषा सुशील मोदी के द्वारा इस्तेमाल किया जाना कहीं ना कहीं लोकतंत्र और लोकतांत्रिक अधिकारों को कुचलने का जो भारतीय जनता पार्टी का पहले से प्रयास चल रहा है, उसको आगे बढ़ाने का काम किया। ललन जी ने उसी संदर्भ को आगे बढ़ाते हुए कहा कि जब सुशील मोदी जी को इस बात का ऐतराज़ है तो उनको स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि आने वाला समय जब केंद्र में गैर भाजपा सरकार होगी तो उसका इस्तेमाल दूसरे तरीके से किया जाएगा और दूसरे तौर पे किया जाएगा। क्योंकि जब आप स्वयं विपक्षी दलों को उस संसद भवन में नहीं जाने देने के लिए जिस तरह की भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी का जो लोकतंत्र और लोकतांत्रिक अधिकार है उसको कुचलने का जो षड्यंत्र चल रहा है, उसी षड्यंत्र का हिस्सा है सुशील मोदी का बयान।
ये सपना कभी साकार नहीं होगा।
जो नकारात्मक मानसिकता से सपना संजोते हैं वह साकार नहीं होता है. आज पूरा देश का लोग गौरवान्वित है जिस प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में. क्या वो श्रीमान लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, केजरीवाल जी के नेतृत्व में भारत गौरवान्वित होगा? ये इतिहास को मिटाने वाले लोग हैं, हम लोग इतिहास बनाने वाले लोग हैं।